नमस्कार, जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अच्छे से अपनी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे होंगे। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि बस कल से ही आपका BPSC tre 3.0 के जो एग्ज़ाम है, परीक्षाएं हैं, वो शुरू हो जाएंगे और 22 जुलाई 2024 के दिन वो परीक्षाएं ख़त्म भी हो जाएंगी। और मोस्ट प्रोबेबली उम्मीद है कि इस बार एकदम फेयर परीक्षा होने वाली है। इस बार वो कोई धांधली वांधली वाली खबर आने के चांसेस बेहद कम है। वजह क्या है इसके पीछे की मैंने पहले भी आपको बताया था, अभी इस इवेंट में भी आपको बता दूंगा। मगर अब देखिए, हमारा फ़र्ज़ क्या बनता है, हमारा कर्तव्य बनता है कि पद पर चलते जाना, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि चलते जाना जब तक हमें मंजिल नहीं प्राप्त होती। तो अगर कोई विद्यार्थी ऐसा था जिसने tre 3.0 के अंदर फॉर्म नहीं भरा था, या फिर मान लीजिए किसी कारणवश उसे लगता है उसकी तैयारी पूरी नहीं है, वो परीक्षा देने के लिए तो जाएगा, पेपर देने ज़रूर जाना है, ये चीज़ ध्यान रखना, बट उसे लगता है उसकी परीक्षा में तैयारी अभी पूरी नहीं है, जिसके कारणवश उसे लगता है कि भैया मेरा शायद चांसेस इस बार उतने अच्छे नहीं हैं जितने अच्छे होने चाहिए थे। तो उसका फोकस क्या है, उसका फोकस है tre 4.0 पर, क्योंकि इसके लिए भी ऐलान कर रखा था कि इसका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा अगस्त के ही महीने में। तो क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, इतने सारे पद खाली आपको मिल जाएंगे शिक्षा विभाग में, इसके पीछे क्या सोर्स है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा कि 2,17,591 ऐसे पद हैं जो शिक्षा विभाग में खाली पड़े हैं। कब तक वैकेंसीज आ सकती हैं, उनके एग्जाम कब तक कंडक्ट करवाए जाएंगे, क्या कहते हैं BPSC के चेयरमैन महोदय, इस पूरी की पूरी खबर में हम विश्लेषण कर लेंगे, जल्दी से डिस्कस करते हैं। देखिए, इसको मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं ताकि आपको सही इन्फॉर्मेशन सटीक तरीके से देखने के लिए मिले और आपको समझ भी आए कि हाँ भैया ठीक था जो भी दिखाया। तो देखिए, BPSC के अध्यक्ष रवि मनुभाई परमार ने मंगलवार को कहा कि आयोग द्वारा पूर्व से घोषित एग्जाम कैलेंडर के अनुसार 24 अगस्त से चौथे चरण के शिक्षा नियुक्ति परीक्षा tre 4.0 जो है उसके एग्जाम कंडक्ट करवाए जाने थे। मगर उन्होंने कहा क्योंकि tre 3.0 का रिजल्ट जारी होने में अभ्यर्थियों के योगदान के बाद रिक्त पद वापस भेजे जाएंगे। मतलब वो कहते हैं कि भैया जब तक एग्जाम होता नहीं है tre 3.0 का, उसके बाद जब तक रिजल्ट नहीं आता, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद देखा जाएगा कि कुछ पद खाली तो नहीं बच गए, तिरासी हज़ार है tre 3.0 में, कुछ पोस्ट खाली तो नहीं रहेगी, और यदि वो खाली रह गई है तो उनको फिर भेजा जाएगा ताकि वो दोबारा से जुड़कर आएंगे नई वैकेंसीज के साथ। इसके साथ साथ वो कहते हैं कि रिजल्ट आने में थोड़ा सा विलंब हो सकता है क्योंकि वो जो पैंसठ प्रतिशत वाले आरक्षण का मुद्दा है वो भी फंसा हुआ है इस समय, क्योंकि पटना हाईकोर्ट ने उठा के तो कैंसिल कर दिया है। अब बिहार सरकार इसके लिए क्या करती है क्या नहीं करती वो देखने वाली बात होगी। इसके साथ साथ इस पूरे के पूरे अगर आप ऊपर का पॉइंट देखोगे तो इससे ये समझ आ जाता है कि थोड़ा विलंब होगा। हो सकता है कि अभी नोटिफिकेशन आपको पता है tre 4.0 की आई नहीं है, तो मुझे व्यक्तिगत तौर पे ऐसा लगता है कि दूसरे सप्ताह के आसपास, अगस्त के दूसरे सप्ताह में, सेकंड वीक ऑफ अगस्त में आप देखेंगे कि इसकी नोटिफिकेशन जारी कर दी जाएगी tre 4.0 की। और परीक्षा मुझे लगता है 45 दिनों के भीतर लेने का प्रयास करेगा डिपार्टमेंट, क्योंकि जो हम शुरू से देखते आ रहे हैं तो उसका ये मोटिव है कि फाइव 4.0 की वैकेंसीज भी दे दी जाएँ और उसका एग्ज़ाम जनवरी फरवरी 2025 में कंडक्ट करवाए वो। तो अगर ये सब चीज़ें उसने अभी भी अपने दिमाग में सेट कर रखी है BPSC ने, विभाग ने, तो वो पूरी कोशिश करेगा कि अगस्त के दूसरे सप्ताह तक वैकेंसीज को जारी कर दे। तब तक रिजल्ट की भी कुछ ना कुछ एक उम्मीद बन जाएगी और साथ के साथ तब तक खाली पद भी मिल जाएंगे। उसके बाद फैसला लेना आसान हो जाएगा, नौकरियां निकालना आसान हो जाएगा bpsc tre 4.0 की। और 45 दिन का समय मैं लेकर चल रहा हूं कि वो 45 डेज़ के आसपास का टाइम लेगा। जिस दिन फॉर्म निकाल जिस दिन बेसिकली फॉर्म निकालेगा उससे मुझे लगता है 45 से 60 दिन का समय लेगा एग्जाम को कंडक्ट करवाने में, ठीक है। तो आप मान के चलिए मोस्ट प्रोबेबली अगर अगस्त में वैकेंसीज निकालता है वो, तो अक्टूबर के पहले सप्ताह के आसपास आपको आपका एग्जाम जो है वो नज़र आ सकता है tre 4.0 का। पर इसके पीछे वही मैं कहूँगा, इसके पीछे सबसे मेन चीज़ ये है कि पहले वैकेंसीज निकाली जाएँ। जब निकाली जाएगी तो परीक्षा भी आपको पता है ऑन टाइम कराने का प्रयास डिपार्टमेंट का हो गई। इसके साथ साथ आगे ही वो बताते हैं 70वें BPSC के बारे में भी कि भैया उसमें भी थोड़ा सा विलंब हो सकता है, उम्मीद है ऐसी कि थोड़ा विलंब उसके अंदर भी आपको देखने के लिए मिल सकता है। बाकी साथ के साथ ये tre 3.0 जो परीक्षा भैया कल से शुरू हो रही है उसके बारे में बताया गया है कि 10,000 से अधिक कैमराज लगाए गए हैं, अलग अलग सेट आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो बहुत हद तक चांसेस हैं कि इस बार फेयर परीक्षा करवाई जाएगी। इस बार वो चीटिंग जो एक पूरा का पूरा संगठन बन गया है, एक गिरोह बन गया है, इस बार उनके हाथ में वो पर्चा पेपर नहीं लगेगा, जिसके चलते विद्यार्थियों का नुकसान हो, जिसके चलते वो जो मेहनती विद्यार्थी है उसका नुकसान हो। इसके साथ साथ वैकेंसीज आपको दिखा देना चाहूँगा सर। वैकेंसीज का सोर्स ये है बिहार के कौन से विभाग में, तो 45 विभागों में बढ़िया ज़बरदस्त वैकेंसीज हैं, जिसमें अगर आप देखेंगे तो शिक्षा विभाग में अनौपचारिक, मतलब अभी ऑफिशियल नहीं हुआ है, मगर 2,17,591 ऐसे पद हैं जो खाली पड़े हैं। और भी कई सारे डिपार्टमेंट्स हैं भाई जिसमें पोस्टें खाली पड़ी हैं, तो आप देखेंगे आने वाले समय में अच्छी खासी वैकेंसीज आपको देखने के लिए मिलने वाली हैं। तो डटे रहिए, बने रहिए, तैयारी करते रहिए। कोई विद्यार्थी नया जुड़ा है चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहीं पर आपको सारी क्लासेस मिलेंगी, चाहे BPSC टीचिंग की हम बात करें, चाहे अपना भाई कांस्टेबल की बात करें, चाहे एसआई की बात करें, चाहे आने वाले समय में सीजीएल की बात करें, चाहे हम पंचायत वाली वैकेंसीज जो आएंगी सचिव वाली उसकी बात करें, तो हर एक प्रकार की वैकेंसीज की तैयारी बिहार प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित आपको bihar utkarsh चैनल पे करवाई जाएगी।